यह हमारे पीटी आई सर यह हमारे बच्चे और यह कुछ और बच्चे चल पड़े हैं पिकनिक के लिए आज सरोवा माता मंदेर पिकनिक है बाल दिवस पर आज 14 नमबर के दिन राज के वरिष्ट माते में कि विदाला केलिंग सरोवा माता जालपा चल पड़े हैं बहुत ही खुश्य है सारे के सारे बच्चे चले जी सर चलिए जी पिकनिक चल पड़ी है जालपा माता मंदिर सरोवा के लिए ट्रैकिंग आज बच्चे भी करेंगे पूरा विद्याले करेगा तो यह हमारी टीमे जो हैं लगातर चल पड़ी है और कुटाची से थोड़ा नीचे अभी हम पहुंचे और विहंगम द्रिशे देखें यहां से बल गाटी का बहुत सुन्दर दिखता है यह आज जड़ा स्मॉग है मौसम में तो उसकी वज़ा से उतना क्लेर विजन नहीं आ रहा है इस पीछे आप देख रहे हैं यह बल वैली है हमारी नीचे देखेंगे वास ठीक यहां पर नैरा माता का मंदीर है और इस तरफ को आगया आपका केलिंग जहां से हम चले हैं यह हमारी टीमें उपर तक पहुंचाते पहुंचाते ठक जाएंग यह कशिश एंड कंपनी नेहा इंड कंपनी तो दोस्तों पिकनिक चली है यह हमारे स्टूडेंट पुषपराज थोड़े से हैवी है ठके है अभी चड़ाई चड़के आए है पुषपराज जी कैसा अच्छा लग रहा है आपको पिकनिक में जाना ठके भी मजा आ रहा है थोड़ा पसीना भी निकला अभी और निकले का गटाल है उपर से तो सब के साथ चलेंगे अभी हम आपको बाइक में बेजाएंगे आपको दोस्तों अभी-बी कुछ टीम हमारी यहां से आरी है कुछ जारी है वो देखो आया है तो यह हमारा बच्चा अब हमारे साथ चले अब तरक आप करेंगे तो है आगा जाए नास्ट टाइक उटाजी तक और उसके बाद अजालपा के लिए सबी बच्चे ट्रैक करके निखलेंगे तो पिकनिक वाली हमारी टीम कायार है विल्कुल पूरा का पूरा विद्यालया पहुच किया है कोटाची बस्टेंड में अब यहां से यह सामने लेखी उपर है जालपा मा का स्रुआ वहां के लिए ट्रैक करेंगे हम अब यह चल पड़े हमारे बच्चे ट्रैकिंग करते हुए कोटाची का सुन्दर विहंगम द्रिश्य और यह है उपर सरोवा जालपा माता का मंदिर है चलते चलते बीच में हैरिटेज बिल्डिंग भी आ गई सरोवा के लिए चलते हुए हैरिटेज बिल्डिंग का नजारा भी हमें मिल रहा है हमारे स्टाफ मेंबर्स ट्रैक करते हुए साथ में सभी के सभी ट्रैकिंग का आनन्द लेते हुए च्या बात है डीम साहब चागे तुसी पाड़े तीर्शे रस्तों से शॉटकट बनाते हुए हमारे बच्चे चलिया चलिया शावाज कई पड़ाव आएंगे रास्ते में अभी इस ट्रैकिंग के दौरान और इस तरह के खुबसूरत नजारे दिखते रहेंगे चोटा सा होड़ा बच्चों का पानी वानी पीने के लिए और ये विलिज लाइफ इस तरह से अब को अब को अब को अब को शाबाश मोहिज शाबाश गर्ड़ बेटा गर्ड़ चलता रहेगा हमारा बच्चा अब कि प्राइकिंग अनन्द लेते हुए बान के जंगल में दोस्तों क्या बात है घना जंगल महेश सर मजा रहा है बहुत मजा रहा है डिपी सर अनन्द भी है मंगल भी है देखते हुए अरे गया वाल है परत्यंग खुल गए और देखो यहां की हवा बहुत ही शांदार सुन्दर कैच्मेंट एरिया बना है देखो मज़ेदार जहां तक देख रहे हैं नजारे ही नजारे हैं शांदर व्यूंग साथ साथ में लगडियां भी बिनी जारी है क्योंकि बच्चे जो है कुकिंग खुद करेंगे और लास्ट टैप रहा होगा डिपी सर ट्रेकिंग का जो अनन्द आ रहा है उसकी तो बात ही लागए कौन सा ग्रूप है कितने लोगों का वाल दे बेस्ट नास्ट में देखें अब आप उसको देखने वाले हैं ग्रूप जो है अपनी अपनी कौन सा ग्रूप है बच्चा कितने लोगों का ओके देखिए जालपा माता स्तरोवा और यह है हेली पैड एरिया हमारा स्कूल जो है अध्या कहा पहुंचा और मेरा ग्रूप आपके ग्रूप को मैं बाइस्जट ले आया हूं देखें पूरी टी में यहां पर पहुंच चुकी है सभी अब यह देखिए आपके ग्रूप को मैं ले आया हूं सही सलामत सबसे ज्यादा कांसा ग्रूप है फाइव पहुंचके सभी ठीक ठाक ओके लगाई अपने चूला लगाई है करें तयारी करें करें के साथ रश्मी माडम जी और हमारे पीटी सर सभी ग्रूप के साथ एक-एक टीचर एक-एक महिला जिहापक हमारे सुरेश सर पहुंच चुके हैं सबसे पहले लीड दरते हुए टीम को यह मुल्क सरकट टीम लग रही है मुझे टीम नंबर चूला लगया करिये लकडी कर यह कठी चलो शावास बेटा अपनी कुकिंग पर लग जाना है यह हमारे जगरनाथ सर एकनोमिक्स वाले उनकी टीम है अजी बेटा ग्रूप नंबर थोड़ा सा नीचे उत्रेंगे वहां है लगडियां बहुत सब्सक्राइब बहुत हैं ओके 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 बैरी गूड रिसो पंकज सरका ग्रूप नंबर कितना है बेटा चलिया लगाईए चूला अपना लकडी बगडी का इंज़ाम हो गया चलो सातमी यहां पर लकडी आए नीचे यह उंकार सरका ग्रूप है चूला लगबग तयार हो रहा सर बता रहे हैं तकनीक इसकी सीखना है आप लोगोंने सिखना है अपने और खुद तयार करना है अबस यह साथ में जो इदर को है ना कश्टियां लकडियां सब वहां से लेकर आई है अब हैंगम द्रिश्य है सामने को कमरूनाच जो है वह लोकेशन आती है इदर को बहुत ही शांदार लोकेशन पर शरवामाता लकड़ी का गठर लेके आगी हमारी लड़की क्या लाए आप दिखाने बेटा क्या बोलते हैं इसको कश्टी ज्यादा जोर से हिलाएंगे तो पतिला गिर भी सकता है बस लगातार नहीं हिलाते हैं थोड़ा छोड़ो इसको अब अब इसको थोड़ा सा देखो आपके आज कम हो रही है लकड़ी की लकड़ी डालिए यह है ग्रूप नंबर सेक्स मैगी का आनंद लेते हुए क्यूंकि बच्चे मैगी तो खाना चाहते ही हैं देलिशियस यमी मैगी और यहां पर बने हैं क्या क्या बना बैटा इसमें यह अलू न्यूट्री बने इसके बद चपाती के साथ खाये जाएंगे इस ग्रूप ने अपना खाना त्यार कर दिया है बाकी ग्रूप अभी बना भी रहे हैं बीच बीच में खा भी रहे हैं कुछ खेल रहे हैं यह मेरा अपना ग्रूप और चमन सर का ग्रूप एसाइन किया गया था हमें सेवंध कलास की लड़कियां है ये तो ऐसे ही सभी टीचर्स को अपने अपने ग्रूप दिये गए हैं हमारे ग्रूप का तो खाना तयार हो चुका है हालू नीटरी बना दिये गए हैं जो बच्चों की परमाईश थी मैगी वो कि बाकी हर जगा हर ग्रूप में कुछ ने कुछ टीचर्स जो हैं लगे हैं इनको गाइड कर रहे हैं तो चुप गया पीछे पनीर के परंठे और आलू के परंठे गर्मा गर्म क्या बात है तो फाइनली जाल्पा माता मंदिर सरोहा यह बच्चे जो हैं इंज्वाइब करते हुए चोटे बच्चे के लिए इंटर्टेमेंट का पूरा साधन है यहां पर इसके बाद दर्शन करने के बाद यह बच्चे खाना माना खाते हैं बिल्कुल फारिग हो गये हैं बहुत ही सुंदर केंपस है सरोहा माता का एक और व जाल्पा माता खाते हैं सरोहा दर्शन आप सबीत उतरवाएंगे जवेंड़ा तो दोस्तों पिक्निक की क्लोजिंग सेरिमनी चली है बच्चों का हेड काउंट गया जा रहा है सभी बच्चों को यहां पर बाल दिवस की बधाई भी दी जा रही है साथ में लड़ू भी खिला जा रहे हैं स्टाफ बच्चों ने वो अब हमारा मिशन कंप्लीट हो चुका है सभी को बाल दिवस की बहुत बहुत बधाई